कि एक बाल काफिया कब डेमेज़ और श्प्लिट्स वाले दिखाए देरे का प्रीमिटर यूश के लिए उससे आफके बाल टेमेज हो गए या आपके बाल काफी अधा पतले होने के विए से बाल टूट रहे स्केल्प में इरिटेसन है डिन्रफ हो गया उसको किस तरीके से रिमूव करना वह भी नेचरली तो आज में जब आपको अंडे से बनी रेमेडी सर्व करने वालों काफी इफेक्टी होना वाले किस तरीके से बनाना है किस त कर सकते हों अभी मैं एक अंडे की सितमाल करने से हारे में काफी आदा इम्प्रमेंट मिलता हमारे हैर का टेक्स्चर इंप्रोव होता है हमारे बाल में जो स्प्लिट एंड उसको भी रिमूओ करता है बालों को नेचरली स्मूद बनाने के अंडा पूबोए फाइदेबन हो तो एक अंडे को एक बावल के दर निकाल लेना है अब हमें इसके दूसरी चीजे मिलाना है वो है कर्ड यानिके दही दही के अंदर लैक्टिक एसीड होता है जो हमारे स्केल को क्लीन करने के लिए स्केल में फंगल इंफेक्शन होगा उसको रिडियूस करने के लिए कम करने क के लिए और हमारे ड्राय डेमेज बालों को स्मूतर बनाने के लिए दही बहुती फायदे मंद होगी तब को तीन से चार चमबचे करीब इस अंडे के अंदर दही को मिला देना है अब हमें इसकंदर लास्ट चीजी मिलाना है वो है लेमन लेमन का आपको जूस इसकंदर एड अच्छे से मिक्स करना थोड़ा सा टाइम लेगा लेकिन बिल्कुल अच्छे से मिक्स करना थोड़ा सा टाइम लेगा लेकिन बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो तब इसको यूज में लेना आपको इसको यूज करने के लिए स्केल्प से लिए पूरे बालों पर इसे अच्छ लिए मैंने 20 मिर्ट तक लगा रखा था और उसके बाद बालों को वस्क कर दिया था आप चाहो तो उसके बाद सेंपू भी कर सकते कंडिशनर भी कर सकते जो भी आपको सूटेबल लगे उस तरीकी से बालों को वस्क कर लेना इस रेमेडिय के इस्तमाल करने से कुछ हद तक ब बाल काफी अच्छे दिखाई देंगे तो इस रेमेडिय को आप फिक में दो बार यूज कर सकते हो तो एसी इंट्रेस्टिंग वीडियो के लिए इस वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें